हमारे मरने पर तुम कितना GST लोगे पशिम बंगाल की CM ममता बैनर जी का केंदर पर निशाना नौन ब्रेंड़िट कमपनियों की प्री पैकेस वस्तूओं पर पांच फीस दी GST लगाने से केवल दूद बही के दाम ही नहीं बड़े हैं अंतिम क्रिया भी महंगी हो गई है हिंदु धर्म की परंपराओं के अनुसार अंतिम क्रिया करने में लगभग दो दर्जन ऐसी वस्तूओं का इस्तिमाल होता है जो जादतर नौन ब्रेंड़िट कमपनियों के माध्यम से लोगों को प्राप्त होता है ये सभी समान अब तक GST कैटेगरी से बाहर थे लेकिन अब इन सब पर 5 पीसदी GST टैक्स लग गया है और इससे इनकी कीमते बढ़ गई है इससे अंतिम क्रिया कराने में भी 200 से 500 रुपे तक का अतरिक्त भार बढ़ गया है पशिमंगाल की मुख्यमंत्री ममता बैनर जी ने GST की नई दरों को लेकर के इंदर सरकार पर तगड़ा हमला बोला है एक रैली में ममता बैनर जी ने कहा कि दही चावल अस्पताल के बेट तक पर GST लगा दिया गया है ममताब एनरजी ने कहा कि मरने पर कितना GST लगाया जाएगा सोशल मीडिया पर इस खबर के बाद जनता की भी तीखी प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है आम आगनी पार्टी से जुड़े विने मिश्रा ने ट्विट करके लिखा जिन्दा है तो मोदी जी की सरकार को टेक्स दीजिए अगर मर गए तो घरवालों को बोल कर जाएए कि अंतिम क्रिया में भी टेक्स दे अंग्रेज जमाने की याद दिला दी मोदी जी ने जब तक जनता में एक एक सांस बचा है तब तक जनता को लूटना है एक यूजर ने लिखा आज कल मुर्दों में बहुत टेंशन का माहोल देखा जा रहा है ये बाद सरकार ने मुर्दों को अच्छी तरह समझानी चाहिए कि अंतिम संसकार क्रिया पर तो कोई टेक्स नहीं है किन्तु कफन पर 18 प्रतिशत GST तो लगेगी ही लगेगी आपकी क्या राय है इस खबर को देखने के बाद हमें कॉमेंट बॉक्स मपनी राय जरूर दे हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शियर करें बैल आइकन बटन जरू प्रेस करें ताकि इस तरह की हर वाइरल न्यूज आप तक पहुँशती रहे